पट्टी लगा करके कहा कि इसको घर ले जाओ, यहाँ इसको भर्ती नहीं लेंगे। नहीं लिया, भर्ती नहीं लिया। भर्ती कारण कि ये सड़ा पचा घाव है, ऐसा वाला को भर्ती नहीं लेते हैं यहाँ।
काहे न लिया?
ले जाओ इसको, यहाँ कोई उपाय नहीं है आपको भर्ती।
कब से यहाँ पड़े हुए हैं?
बिहार में बिहार के स्वास्थ्य मंत्री तेजस्वी यादव बिहार के स्वास्थ्य व्यवस्था को ठीक करने के लिए लगातार काम कर रहे हैं। Mission 60 तक चला रहे हैं ताकि बिहार के लोगों को स्वास्थ्य संबंधी कोई भी परेशानी न हो। लेकिन आए दिन कुछ ऐसी खबर आ जाती है, कुछ ऐसे तस्वीर आ जाती है जिसके बाद स्वास्थ्य व्यवस्था पर सवाल खड़ा होने लगता है। बता दें कि Bhagalpur जवाहरलाल नेहरू अस्पताल में डॉक्टरों की लापरवाही की तस्वीर देखने को मिली है, जब एक मरीज पिछले चार दिनों से ओपीडी के बाहर रास्ते पर अपने परिजन के साथ इलाज के लिए पड़ा हुआ है, लेकिन अस्पताल प्रशासन ने उसे भर्ती तक नहीं किया है। ओपीडी के बाहर यह मरीज झारखंड के गोड्डा जिला का रहने वाला वकील सा है। इसके पैर के ऊपरी हिस्से में बड़ा घाव हुआ है और रविवार को गोड्डा अस्पताल से रेफर होकर यहां इलाज कराने पहुंचा है। वहीं मरीज के परिजन का क्या कुछ कहना है, आप वो सुने।
अस्पताल में इनको भर्ती किया, वहाँ से रेफर करके गोड्डा भेज दिया, गोड्डा से भर्ती करके मायागंज हॉस्पिटल भेज दिया। हॉस्पिटल एतवार दिन आए हैं, शाम में इनको पट्टी उट्टी लगा पट्टी लगा करके कहा कि इसको घर ले जाओ, यहाँ इसको भर्ती नहीं लेंगे। इस, इसको जो है हम दवा लिख देते हैं, आप घर में इलाज कीजिएगा और किसी कंपाउंडर या अपने से इसको हम सब दवा लिख देते हैं, बता देते हैं तरीका, इसी तरह से कीजिएगा। तो हमने कहा कि ठीक है, बस जो बढ़िया से इसको पट्टी उट्टी कर दीजिए, अगर आप नहीं लीजिएगा तो हम समझ नहीं पाएंगे, हिंदी से लिख दीजिएगा तो वो पढ़ करके हम इसको पट्टी उट्टी लगा सकते हैं। तो इसके बाद दवा लिख दिया। तो इसके बाद रात में हम वहाँ रहे, नहीं लिया, भर्ती नहीं लिया।
यहाँ भर्ती नहीं लिया?
भर्ती कारण कि ये सड़ा पचा घाव है, ऐसा वाला को भर्ती नहीं लेते हैं यहाँ।
काहे न लिया?
ले जाओ इसको, यहाँ कोई उपाय नहीं है आपको भर्ती।
कब से यहाँ पड़े हुए हैं?
एतवारे दिन से पड़े हैं, सोमवार रहा, मंगल को हम गाड़ी नौ सौ रुपया में किराया कर लिए हैं, इसको दवा लेकर के अब हम घर जाएंगे। एक वकील साहब एक नंबर में आए, हमारा नाम गणेश साहब, हमारा जमा है।
क्या नाम है उनका? आपका नाम? आपका नाम? कौन है आप?
आपने मरीज के परिजन को सुना, जिन्होंने बताया कि गोडा अस्पताल से रेफर होकर वो Bhagalpur जवाहरलाल नेहरू अस्पताल पहुंचे, जहां डॉक्टरों की लापरवाही देखने को मिली और यहां डॉक्टरों ने उन्हें भर्ती नहीं किया जा रहा है, सिर्फ दवा का नाम लिखकर बाहर से खरीदकर घर में ही रहने की हिदायत देकर यहां से भगा दिया गया, जिसके बाद यह तीन दिनों तक ओपीडी के बाहर इसी हालत में पड़े हुए हैं। डॉक्टरों के पैच डॉक्टरों को अगर रहम आ जाए तो शायद यह भर्ती हो जाए, लेकिन दुत्कार कर परिजन और मरीज को जो है डॉक्टर वहां से भगा दे रहे थे। पैच दुत्कार कर पर, परिजन को पैच लेकिन दुत्कार कर परिजन और मरीज को डॉक्टर वहां से भगा दे रहे हैं। तो आपको बता दें कि आए दिन ऐसी तस्वीर आ जाती है जिसके बाद तमाम स्वास्थ्य व्यवस्था की जो है पोल खुलने लगती है। तो फिलहाल के लिए इतना ही। आपको इस खबर को लेकर आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।